हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं swapnil Tiwari आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल जिसका नाम है swapnil academy official में। तो दोस्तों, अभी तक आपने सात वीडियो हमारी देखी होंगी और सातों वीडियो में आपको उम्मीद है सारे के सारे कॉन्सेप्ट जो भी मैंने बताए वो सारे के सारे आपको पसंद आए होंगे। आज आठवां लेक्चर है और चैप्टर नंबर दो वर्क को मैं समझाऊंगा यहाँ पे। दोस्तों, अभी दो तीन दिन का गैप इसलिए हो गया था क्योंकि हम थोड़ा, मेरा जो स्वास्थ्य था वो अच्छा नहीं था और सारा एडिटिंग सारा सब कुछ मुझी को करना पड़ता है, इसलिए थोड़ा सा इसके लिए सॉरी। और अब गैप नहीं होगा आपका। और क्वेश्चन की जो लिमिट है वो मैं बढ़ा दे रहा हूँ क्योंकि अभी बीस बीस क्वेश्चन की सीरीज़ चल रही है। अब हो सकता है आने वाले टाइम में सुबह और शाम दोनों शिफ्ट में पढ़ेंगे वीडियो और पच्चीस पच्चीस की सीरीज़ रहेगी आपकी। तो इससे जल्दी आपका जो चैप्टर है वो चैप्टर है आपका जो जैसे फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, ये सारे के सारे सब्जेक्ट आपके जल्दी ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, तो इस वजह से हमने क्या किया है कि अब हम इसको डिवाइड कर देंगे और सुबह भी डालेंगे शाम को भी डालेंगे, तो आप रेगुलर देखते रहिएगा। ठीक है, आपको उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। और यूथ कंपटीशन जो बुक है उसी उसी से मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ क्योंकि उसमें जो है प्रीवियस ईयर के बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन दे रखे हैं। ठीक है दोस्तों, आपका टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, आगे चलते हैं। तो दोस्तों, जो पहला क्वेश्चन है हमारा वो कह रहा है कि बीस न्यूटन का बल किस वस्तु पर कार्य कर रहा है, वस्तु बल की दिशा में चार मीटर के माध्यम से विस्थापित है, तो किया गया कार्य है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें क्या करना है आपको, इसमें कह रहा है कि बीस न्यूटन का एक बल है, ठीक है, बीस न्यूटन का एक बल है, यानी एफ इक्वल टू आप बीस न्यूटन लिख लीजिए। किसी वस्तु पर कार्य कर रहा है, वस्तु बल की दिशा में चार मीटर माध्यम से विस्थापित है, यानी डी जो है वो क्या है, चार मीटर आपका दे रखा है। और आपसे पूछा गया है कार्य, और कार्य मैंने आपको बताया था एफ इंटू डी होता है, ठीक है, एफ डॉट डी होता है, ठीक। डॉट इसलिए हमने लगा दिया क्योंकि आपको वहाँ पे एग्जामिनेशन में आपको वेक्टर और स्केलर यानी सदिश और अदिश में किसी भी तरीके का कोई डाउट ना हो, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट आपको बताया है, क्योंकि कार्य क्या है, एक अदिश राशि है और अदिश राशि जो होती है उसको डॉट प्रोडक्ट से डिनोट करते हैं, व्यक्त करते हैं। ठीक है, तो ये कार्य क्या है, डॉट प्रोडक्ट है, यानी अदिश राशि है, पहले बता देना है, वैसे भी मैंने आपको पहले भी बता चुके हैं आपको। यहाँ पे रख दीजिए बीस गुणे चार, यहाँ पे हो गया बीस चौको अस्सी, अस्सी जूल। ठीक, समझ में आया कि नहीं। अब विस्थापन जो है बल की दिशा में है, इसलिए पॉजिटिव रहेगा ये कार्य। अगर बल, बल लगाते और बल की दिशा में ना होता, इसके विपरीत दिशा में होता तो माइनस में रहता। ठीक, तो आपका अस्सी जूल आ गया यहाँ पे, ऑप्शन नंबर डी।
अब नेक्स्ट जो है, एक मजदूर भूमि से 15 किलोग्राम का सामान लाता है और उसे भूमि से एक मीटर ऊपर अपने सिर पर रखता है। उसके द्वारा सामान पर किए गए काम की गणना करें। तो दोस्तों इसमें क्या है, देखिए आपको बताते हैं। देखिए एक यहाँ पे कोई सामान है जिसका जो कि मास इसका क्या है, 15 केजी है। इसको कोई व्यक्ति एक मीटर ऊपर उठा रहा है और अपने सर पे रख रहा है, ठीक, यानी हाइट इक्वल टू क्या हो गई, एक मीटर हो गई। तो हमने बताया था कि ऐसी कंडीशन में जो होता है कार्य क्या होता है, एम जी एच होता है, ठीक। एम आपका क्या है 15, जी आपका क्या है 10 और एच की वैल्यू क्या है, एच वन मीटर। तो पंद्रह दहम एक सौ पचास, एक सौ पचास जूल। अगर दोस्तों यहाँ पे चिन्ह की बात करें तो चिन्ह यहाँ पे माइनस लग जाएगा। माइनस क्यों लगेगा? क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल के विपरीत कार्य कर रहे हैं, ठीक है, इसलिए माइनस में लगेगा। समझ में आया? अब यहाँ पे माइनस प्लस तो कुछ नहीं दे रखा है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे सिंपल है, कोई चिन्ह की बात ही नहीं है, तो इसलिए 150 जूल, ठीक है, 150 जूल, ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए यहाँ पे अब तीसरा जो है वो क्या है, कार्य होता है यदि ऊर्जा है, ठीक। नेक्स्ट क्या है, जब विस्थापन प्रयुक्त बल की दिशा के लंबवत हो तो बल द्वारा किया गया कार्य होता है शून्य होता है। ये क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ पहले की वीडियो में, लेकिन आपको बता दूँ, जैसे कि बल आपका ऐसे है, बल नीचे की तरफ है और आपका विस्थापन इधर की तरफ है, बीच का कोण 90 डिग्री है, तो कॉस 90 की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी, इसलिए आपका कार्य ज़ीरो हो जाएगा, ठीक। क्यों? क्योंकि W equal to क्या होता है, एफ डी कॉस थीटा। अगर कॉस 90 हो गया और 90 की वैल्यू क्या होती है, जीरो, और जीरो को किसी से भी गुणा करोगे वो जीरो हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? तो यहाँ पे शून्य हो गया। किसी वस्तु पर किया गया कार्य निम्न निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता? अब दोस्तों आपको पता है कार्य जो होता है वो बल पर निर्भर करता है और विस्थापन पर और कोण, इन तीन चीज़ों के अलावा किसी पर निर्भर नहीं करता। समझ में आया कि नहीं? तो यहाँ पे देखिए बल पर निर्भर करता है, विस्थापन पर निर्भर करता है, कोण पर निर्भर करता है, लेकिन द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन अधिक कार्य कर सकता है? उठा हुआ हथौड़ा, एक चली हुई गोली, तेजी से आता हुआ पत्थर, एक घूमता पहिया। तो इसमें चली हुई गोली ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ये पहले भी पूछा जा चुका है। एक मजदूर 10 किलोग्राम का सामान भूमि से उठाकर 1.2 मीटर ऊपर अपने सिर पर रखता है, उसके द्वारा सामान पर किए गए काम की गणना करें। आपको बता देते हैं डब्ल्यू इक्वल टू क्या होता है, एम जी एच दोस्तों रखेंगे। एम आपको पता है, एम की वैल्यू क्या है 10, 1.2 और जी की वैल्यू 10 है, तो हो जाएगा 1200, यहाँ पे 120 जूल आ जाएगा, ठीक, ऑप्शन नंबर ए।
दोस्तों इसलिए जल्दी चल रहे हैं ना क्योंकि आपको समझा चुके बार बार यही चीज़ आपको क्यों बताएं। आपको अगर समझना है तो आप कमेंट में कर दीजिए कि आप एक एक क्वेश्चन बताइए, एक एक बताएंगे। फिलहाल मैंने सारी चीज़ें समझा दी हैं, वो इतनी कोई बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, रॉकेट साइंस नहीं है जो आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि W equal to M G H बस मल्टीप्लाई ही करना है फार्मूले में रख के, ठीक। और जहाँ पे होगा मैं समझा दूंगा आपको। अब देखिए यहाँ पर सेम टू सेम वही क्वेश्चन है, तो इसका भी 120 जूल ही हो जाएगा। किसी वस्तु द्वारा किया गया कार्य छप्पन जूल है। अब कार्य जो है आपका क्या है, छप्पन जूल है, और यहाँ पे जो बल है, बल क्या है आपका सात न्यूटन है। आपसे पूछा गया है विस्थापन, यानी d की वैल्यू आपसे पूछी है बच्चों। अब यहाँ पे आप फार्मूला लगाएंगे W equal to F into D, और D equal to हो जाएगा W अपॉन F, ठीक। W आपका हो जाएगा छप्पन जूल और F आपका हो जाएगा सात जूल, सात अट्ठे छप्पन यानी आपका आ जाएगा आठ मीटर, ठीक। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपसे कह रहा है दस न्यूटन का बल किसी वस्तु पर कार्य कर रहा है, यानी F equal to क्या है, दस न्यूटन है। वस्तु बल की दिशा में पाँच मीटर विस्थापित होती है, d equal to पाँच मीटर है। तो किया गया कार्य क्या होगा, तो कार्य की गणना आपको करनी है। तो आपको बता दिया था हमने, F equal W equal to होता है एफ इंटू डी, और एफ क्या है दस, डी क्या है पाँच, दस पचे पचास जूल। तो आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। इसलिए क्योंकि वस्तु जो है, बल अगर इधर लग रहा है तो इसका विस्थापन भी इधर ही हो रहा है, इसलिए कार्य जो होगा वो पॉजिटिव आएगा, ठीक। किसी वस्तु पर किया गया कार्य निर्भर करता है, तो दोस्तों विस्थापन पर निर्भर करता है, बल और विस्थापन के बीच कोण पर भी निर्भर करता है, प्रयुक्त बल पर निर्भर करता है, वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। यानी ऑप्शन नंबर डी जो है इस पर निर्भर नहीं करता है, यानी ए बी और सी करेक्ट होंगे, A B C, A B C, option number D A correct हो जाएगा, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहा है यदि बल एफ इक्वल टू जीरो इसलिए किया गया कार्य। अब देखिए जब W इक्वल टू जो होता है हमारा एफ इंटू डी होता है बच्चों, ठीक। अगर बल आपका जीरो हो जाएगा और जीरो को डी से गुणा करेंगे तो जीरो ही आएगा, यानी कार्य भी आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या है, एक पोर्टर जमीन से 12 केजी सामान उठाता है और उसे जमीन से डेढ़ मीटर ऊपर अपने सिर पर रखता है। सामान पर उसके द्वारा किए गए कार्य की गणना कीजिए। जी इक्वल टू आपका दे रखा है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो देखिए आपका एम इक्वल टू आ जाएगा 12 के जी आपका जी की वैल्यू दे रखी है दस और आपका जो हाइट है वो दे रखी है 1.5 मीटर। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे क्या है आपका, आपसे कार्य पूछा गया है, कार्य इक्वल टू हो जाएगा एम जी एच। एम क्या है बारह, जी क्या है दस, एच क्या है डेढ़। इसका गुणा कर लेंगे तो बारह और पंद्रह का पन, बारह पंचे साठ और बारह एकम बारह छः अट्ठारह और जीरो, यानी एक सौ अस्सी जूल आ जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। अब जो है दोस्तों ये कह रहा है कि एक वस्तु पर 25 न्यूटन का बल कार्य कर रहा है, उस यहाँ पे दूसरा भी अब कलम चला लेते हैं भाई, चलिए हरा चलाते हैं। 25 न्यूटन का बल कार्य कर रहा है, उस वस्तु पर बल की दिशा में 5 मीटर तक कार्य, पाँच मीटर तक हटाया जाता है, बल द्वारा किया गया कार्य होगा। दोस्तों बिल्कुल सिंपल है, ये आपको दे रहे हैं होमवर्क में, होमवर्क में कीजिएगा क्योंकि सेम टू सेम क्वेश्चन है। ठीक है, होमवर्क में कीजिएगा ये वाला क्वेश्चन। उसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पे ले सकते हैं, इसमें W equal to M G H लगेगा, पहले बता दे रहे हैं। जब कोई आदमी दीवार को धक्का दे लेकिन इसे विस्थापित करने में विफल रहे, अब देखिए ये क्वेश्चन इसने पूछा है, थोड़ा सा लॉजिकली क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है। क्या जब कोई आदमी दीवार को धक्का दे रहा है लेकिन विस्थापित करने में विफल है, यानी विस्थापित हो ही नहीं रही है, तो क्या कार्य होगा? नहीं होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा। देखिए सकारात्मक कार्य तब होता जब बल की दिशा में जाता, नकारात्मक कार्य तब होता जब बल की विपरीत दिशा में जाता, अधिकतम सकारात्मक कार्य तब होता जब दोनों बल की दिशा में जाता और दोनों के बीच बल और विस्थापन के बीच का कोण जीरो होता। बिल्कुल कोई कार्य नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या है, बल तो लगाया जा रहा है लेकिन कोई विस्थापन नहीं हो रहा है। ठीक, यदि कोई व्यक्ति 12 न्यूटन के एक स्थिर बल से 4 मीटर चलता है, बल जो है 12 न्यूटन का लग रहा है और आपका डी जो है वो 4 मीटर है और आपसे पूछा गया है कार्य बारह गुणे चार, बारह चौक अड़तालीस जूल। ठीक, तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो गया। एक पिंड द्वारा किया गया कार्य निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता? देखिए विस्थापन पर निर्भर करता है, कोण पर निर्भर करता है, बल पर निर्भर करता है, बस ये जो है प्रारंभिक वेग इस पर निर्भर नहीं करता, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। इसमें लिखा है डैश ना होने पर किया गया कार्य शून्य होता है। अब दोस्तों इसमें है वेग, वेग से कोई मतलब नहीं, शक्ति से कोई मतलब नहीं, संवेग से कोई मतलब नहीं, विस्थापन, ठीक, क्योंकि एफ डी कॉस थीटा होता है ना। कार्य हुआ है ऐसा कहने के लिए दो शर्तें पूरी होनी चाहिए, उनमें से एक है बल की आवश्यकता नहीं है, वस्तु विस्थापित होनी चाहिए, ऊर्जा का अवशोषण या उत्सर्जन नहीं होना चाहिए, वस्तु की स्थिति में कोई बदलाव नहीं होना चाहिए। फिर से एक बार क्वेश्चन पढ़ लीजिए, कार्य हुआ है ऐसा कहने के लिए दो शर्तें पूरी होनी चाहिए, उनमें से एक है वस्तु विस्थापित होनी चाहिए। ठीक, कह रहा है बल की आवश्यकता नहीं, बल की क्यों आवश्यक आवश्यकता नहीं, क्योंकि W जो है वो F और D और थीटा इन तीन चीज़ों पर ही डिपेंड करता है। यानी ये कह रहा है बल की आवश्यकता नहीं, बिल्कुल है, तो यानी ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन है ऊर्जा का अवशोषण, उससे मतलब ही नहीं, वस्तु की स्थिति में कोई बदलाव नहीं है, स्थिति में बदलाव नहीं यानी कार्य हुआ ही नहीं है। ठीक है, ये भी गलत है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी ही सही हो जाए, क्योंकि विस्थापित नहीं होगी यानी कार्य नहीं हुआ। समझ में आया कि नहीं? अब क्या है, यदि किसी वस्तु पर लागू एक स्थिर बल, बल की दिशा में वस्तु द्वारा स्थानांतरित बल और दूरी के परिणाम के रूप को दर्शाया जाता है तो इसे कहा जाता है कार्य कहा जाता है। ठीक, यदि किसी वस्तु पर एक स्थिर बल यानी कोई वस्तु है उस पर कोई बल लगाया जा रहा है आपका, और बल की दिशा में वस्तु स्थानांतरित होती है यानी चल रही है, ठीक, दूरी के परिणाम के रूप में दर्शाया जाता है, तो इसका परिणाम क्या होगा, एफ इंटू डी। तो इसको क्या कहेंगे, इसको कार्य ही तो कहेंगे, बस यही आपसे कहा है, पूछा गया है। ठीक है, तो दोस्तों 20 क्वेश्चन थे, हमें लगता है आपको समझ में आ गया होगा, सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो गए होंगे और आप देख रहे होंगे कि बार-बार इसी टाइप के क्वेश्चन जो हैं वो रिपीट कर रहे हैं। ठीक है, तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।